हेलो फ्रेंड्स, sandhya ki cooking में आपका स्वागत है। देखिए, आज हम बनाते हैं जन्माष्टमी स्पेशल पाक। देखिए, इसके लिए हमने दो चम्मच देसी घी लिया है। आप पूजा के लिए बना रहे हो तो देसी घी का ही यूज करें। इसमें हम डालेंगे एक मुट्ठी ये है बादाम और दो तीन काजू। आप अपनी सुविधा के अनुसार कम या ज़्यादा ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। सिर्फ हम इसमें कुछ ही चीज़ों से बनाएंगे जो कि हमारे घर में पड़ी होती हैं चीज़ें। अक्सर अगर आप व्रत रखते होंगे तो कुछ न कुछ चीज़ें ज़रूर होंगी। देखिए, बादाम और काजू को हमने हल्का सा फ्राई कर लिया है, सिर्फ एक मिनट तक। अब इसके बाद हम डालेंगे ये है मूंगफली। इसको हमने पहले से ही बिना तेल घी का हल्का सा भून कर रखा था। जैसे कि भून कर हम रख देते हैं, कोई भी चीज़ बनाना हो चटनी वगैरह तो उसमें एक काम आ जाती है। अगर कच्ची ही रखो तो उसे तुरंत भूनना पड़ता है, इसलिए हमने पहले से थोड़ा इसको रोस्ट कर लिया था। अब इसको ऐसे ही हम घी में भी थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। आप चाहें तो इसको छिलके को भी निकाल सकते हैं। हमने छिलका नहीं निकाला है क्योंकि इसका छिलका भी सहित ऐसे ही कोई दिक्कत नहीं है और इससे थोड़ा सा इसका कलर बहुत ही अच्छा आ जाता है, इसलिए हमने छिलके सहित ही बादाम को यूज किया है। आप चाहें तो इसे छील भी सकते हैं। देखिए, इसे भी हम एक मिनट तक फ्राई कर लेंगे और इसको भी हम निकाल लेंगे। आप इस तरीके से पाक बनाएंगे तो आपको कोई भी झंझट नहीं है, ना ही चाशनी ना ही कोई दिक्कत है। देखिए, अब इसके बाद हम ले लेंगे ये है मखाने। आप चाहे तो सिर्फ मखाने से भी इस पाक को बना सकते हैं और चाहे तो इसमें और भी चीज़ें जो भी अवेलेबल हो वो डाल सकते हैं। इसमें आप नारियल के पतले पतले टुकड़े करके भी उसको भी फ्राई कर सकते हैं। हम इसमें नारियल का पाउडर डालने वाले हैं, इसलिए हमने उसको नहीं फ्राई किया है। अगर आप नारियल के टुकड़े को डालना चाहें तो उसको भी बादाम के साथ थोड़ा सा भून लें। अब देखिए, मखाने को भी हमने भून लिया है और इसे भी हम निकाल लेंगे। मखाना को आप लास्ट में भूनें क्योंकि जो कढ़ाई में घी रहता है वो सारे घी को मखाना जो है ऑब्जर्व कर लेता है, वो फिर घी नहीं बचेगा, इसलिए मखाने को आप लास्ट में ही भूनें। देखिए, इसे भी निकाल लेंगे। अब हम उसी कढ़ाई में लेंगे। हमें इसे बनाने के लिए ना ही पानी की ज़रूरत है ना ही ज़्यादा चीज़ों की। हम ले लेंगे सिर्फ एक कप या आधी कप दूध। देखिए, हमने एक कप दूध लिया है, ये वज़न में सौ ग्राम होगा और उतना ही हम चीनी ले लेंगे। ये चीनी भी हमारी सौ ग्राम होगी और सौ ग्राम दूध, दोनों को हम कढ़ाई में डाल देंगे ताकि जब तक एक दो उबाल आ जाए। इसकी हमें चाशनी नहीं बनाना है, सिर्फ इसको उबालना है।
तब तक चीनी मेल्ट हो रही है दूध में, तब तक हम ये जो हमने भून कर रखा है सभी चीज़ें, उसको हम डालेंगे एक मिक्सी जार में और इसको दरदरा सा हम पीस लेंगे। आप कहीं भी इसे पीस सकते हैं, इसे खलबट्टे में भी पीस सकते हैं। देखिए, ये मखाने जो है बिल्कुल करारे हो चुके हैं। ऐसे ही इसे हमें रोस्ट करना है, ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है सभी चीज़ों को। थोड़ी मूंगफली कच्ची होती तो उसको थोड़ी ज़्यादा देर तक हम भून लेते, लेकिन मूंगफली भी हमारी पकी हुई थी, इसलिए हमें सिर्फ एक एक मिनट रोस्ट करने में लगा है। सभी को हम मिक्सी में डालकर इसे सिर्फ दो बार मिक्सी घुमाने पर ही ये तुरंत ही दरदरा सा पाउडर बनके तैयार हो गया है। हमने दो बार से ज़्यादा घुमाया ही नहीं है। देखिए, बिल्कुल एक मिनट भी नहीं लगा, हमारा पाउडर बनके तैयार हो गया। अब इसको हम एक थाली में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसमें हमने नारियल नहीं डाला है क्योंकि हमारे पास कोकोनट पाउडर था। देखिए, तीन से चार चम्मच हमने कोकोनट पाउडर लिया है। आप इसे एक कटोरी भी ले सकते हैं, जितना बनाना चाहें उतना आप ले सकते हैं। सभी को हम मिक्स कर लेंगे। तब तक देखिए, चीनी भी हमारी अच्छे से घुल चुकी है, जो कि हमने दूध और चीनी को रखा था। इसमें एक दो उबाल भी आ चुके हैं। अब इसमें हम क्या करेंगे, जो हमने सारे चीज़ों का पाउडर बनाकर रखा है उसे हम इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे और इसे हम लगातार चलाते रहेंगे। आपको ये बनाना बहुत ही आसान है, इसे आप बहुत ही जल्दी से बना भी सकते हैं, ना ही कोई झंझट है। सबसे बड़ी चीज़, इसको आप महीनों तक स्टोर कर सकते हैं, एक महीने तक आराम से आप रख कर इसको खा सकते हैं इस पाक को। और ये जन्माष्टमी पर तो हर स्पेशल बनता है, हर जन्माष्टमी पर आप भी ज़रूर बना कर रखें। देखिए, सभी को हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है और इसको दो मिनट तक हम मीडियम फ्लेम पे इसको चलाते हुए पका लेंगे ताकि जो एक्स्ट्रा इसमें दूध हो वो थोड़ा सूख जाए। देखिए, ऐसे ही लगातार हम चलाते रहेंगे और हमने एक प्लेट या थाली या कोई भी आप ट्रे ले लें, उसको हमने पहले से ही ग्रीस करके रखा है। देखिए, बिल्कुल दूध जो है सूख चुका है, कढ़ाई को छोड़ने लगा है। इसी स्टेज पर हम इसको गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और ये प्लेट हमने पहले से ही ग्रीस करके रखा था, थोड़ा सा घी लगा के, और इस पर सारे कढ़ाई में से तुरंत हम प्लेट पे ट्रांसफ़र कर देंगे। वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना। चैनल पे पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और बेल आइकन प्रेस कर लेना ताकि हमारी जो भी वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और कमेंट में राधे राधे ज़रूर लिखना।
देखिए, सभी बैटर को हमने फैला दिया है। अब इसको एक कटोरी या चम्मच ले लें, उसके पीछे तेल लगा लें और इसको अच्छे से सेट कर दें। देखिए, हमारा सेट हो चुका है। ये मूंगफली इसमें थी और थोड़ा घी जो हमने भुना था, ये बहुत ही ज़्यादा अपना घी जो है तेल रिलीज कर रहा है। पाँच मिनट बाद हम इसकी कटिंग लगा लेंगे। अभी भी ये बहुत गर्म है, जब ये ठंडा हो जाएगा तो बिल्कुल सूख जाएगा। ना ही ये ज़्यादा हमारी बर्फ़ी टाइट बनी है और ना ही ज़्यादा बहुत नरम बनी है। इसे कटिंग करने के लिए देखिए चक्कू में चिपक रहा है, इसको हम क्लीन करके इसकी कटिंग कर लेंगे। इसी तरह से हमारी कटिंग भी हो चुकी है। आप अपने हिसाब से कटिंग कर सकते हैं जिस तरीके से आपको पसंद हो। देखिए मैंने तोड़ के भी दिखाया है, बहुत ही अच्छी ये बर्फ़ी बनती है। एक बार ज़रूर बना कर देखना इस तरीके से, आपको भी कोई दिक्कत नहीं होगी बनाने में। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको पूरी वीडियो बहुत ही अच्छे से समझ में आई होगी। अगर अच्छे से समझ में आई है तो प्लीज़ एक लाइक तो ज़रूर कर देना और चैनल पे पहली बार हूँ तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेना और इस मिठाई को बनाकर मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कि आपकी कैसी बनी। देखिए पास से देखने में बहुत ही सुंदर इसका कलर है, इसमें ना ही कोई कलर डालने की ज़रूरत है ना ही कोई और चीज़, बहुत ही अपने आप में ही ये बहुत ही प्यारा सा कलर आ जाता है, इसलिए हमने इसी तरीके से बनाया है। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।